दोस्तों, शिवपुरी से मैं रंजीत गुप्ता, Navbharat Times ऑनलाइन के लिए। मध्य प्रदेश में इसी साल विधानसभा चुनाव होने हैं। विधानसभा चुनाव को लेकर के विभिन्न राजनीतिक दल अपनी पहुंच बढ़ाने में लगे हुए हैं, मतदाताओं के पास जा रहे हैं। शिवपुरी विधानसभा क्षेत्र का युवा मतदाता क्या सोचता है, किस तरह के विकास कार्य शिवपुरी में होने चाहिए और किस तरह की उनकी आवश्यकताएं हैं और किस तरह की योजनाएं सरकारें बनाएं, उसको लेकर के हमने शिवपुरी के कुछ युवाओं के साथ यहाँ आए हुए हैं। हमारे साथ साथ में शिवपुरी के कुछ युवा लोग मौजूद हैं, उनसे जानेंगे कि वे शिवपुरी के विकास को लेकर के किस तरह से सरकार से अपेक्षाएं रखते हैं, उनकी क्या अपेक्षाएं हैं। मैं मेरे साथ इस समय मौजूद हैं। आपका नाम क्या है और किस तरह आप कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं?
मेरा नाम अभय है, मैं वकील हूँ और शिवपुरी में ही काम करता हूँ, शिव जिला न्यायालय में प्रैक्टिस करता हूँ। तो मेरे लिए जो है शिवपुरी के सबसे इम्पोर्टेंट मुद्दे हैं पानी का, कि इतने सालों से मणिखेड़ा परियोजना चल रही है लेकिन वो आज तक पूरी नहीं हो पाई है। सिम ऐसे ही सीवर परियोजना जो कि पिछले दस सालों से ऊपर हो गई, लेकिन आज तक वो पूरी नहीं हो पाई है। और तीसरा है सड़कों का मामला कि यहाँ के जो आसपास के कनेक्टिंग सड़कें हैं जिससे टूरिज़्म जो है बहुत प्रभावित हो रहा है, वो सारी सड़कें जो हैं वो एक आ, ये ऐसे कुछ मुद्दे जो हैं मुझे बहुत बड़े लगते हैं। आखिरी में क्योंकि मैं आदिवासी, सारे आदिवासी समुदाय के साथ बहुत काम करता हूँ, तो मुझे लगता है कि शहरी आदिवासी के वन अधिकार और भूमि अधिकार के ऊपर जितना काम होना था उतना पिछले पंद्रह सालों में नहीं हो पाया है। आज भी वो उतने ही वंचित हैं जितने पंद्रह साल पहले हैं।
तो जब बीजेपी की सरकार यहाँ पर पिछले कई वर्षों से है, तो आप क्या कहना चाहेंगे, आपकी किस तरह का प्रयास होने चाहिए? अब तो इतना बड़ा साल मिल गया उनको काम करने के लिए।
सबसे पहले प्रयास होना चाहिए कि जो गवर्नेंस है यहाँ का वो बहुत इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी हम देख रहे हैं कि ज़िम्मेदारी जो है वो कोई लेना नहीं चाहता काम की। यानी कि अगर कुछ काम नहीं हुआ तो उसकी ज़िम्मेदारी हम देखते हैं कि ना कोई अधिकारी ना कोई विभाग उसकी ज़िम्मेदारी नहीं लेना चाहता है। हम ये चाहते हैं कि जो भी अभी विकास के मुद्दे शिवपुरी में, भले ही वो सड़क हो, भले ही वो स्वास्थ्य हो, आदिवासी के मुद्दे हो, सीवर प्रोजेक्ट हो, मणिखेड़ा प्रोजेक्ट हो, प्रधानमंत्री आवास योजना का प्रोजेक्ट हो, उसमें टाइमलाइन बद्ध तरीके से काम हो कि अगर वो तेईस में ख़त्म होना है तो वो तेईस में ही ख़त्म हो, ना कि दस दस साल आगे बढ़ जाए और उसका रिवाइज बजट पचास करोड़ से दो सौ करोड़ हो जाए।
आपका नाम क्या है और आप क्या सोचते हैं कि किस तरह की अपेक्षाएं हैं आपकी?
अ, मेरा नाम धर्मांशु धाकड़ है और मैं पॉलिटिकल साइंस का छात्र हूँ। मैं पीएचडी कर रहा हूँ और फॉर्चुनेटली मेरा टॉपिक मध्य प्रदेश पॉलिटिक्स से ही रिलेटेड है। तो जैसे अभय भाई ने बहुत सारे इश्यूज़ जो हैं, लोकल इश्यूज़ हैं, उनको हाईलाइट किया है और मैं इसको ऐसे देखता हूँ कि अ, इंडिया का जो मसला है वो मध्य प्रदेश का भी मसला है और मध्य प्रदेश का जो मसला है वो शिवपुरी का भी मसला है। बट एक इशू जो है वो मुझे लगता है वो बहुत इम्पोर्टेंट है कि अ, जिस तरीके से यहाँ जो कलारी खोल दी गई हैं, बेसिकली जो दारू का बिजनेस है वो जिस तरीके से ऑपरेट हो रहा है, कई जगह घरों के पास में जो खोल दिया गया है, उससे अ, हर सरकार जो है, मतलब चाहे वो कोई भी सरकार हो, कांग्रेस हो, बीजेपी हो, सब विमेन सिक्योरिटी के बारे में बात कर रहे हैं।
शराब की।
पर ये भी एक विमेन सिक्योरिटी से जुड़ा हुआ मुद्दा है कि 9 बजे के बाद वो वहाँ वहाँ से सामान लेने नहीं जा सकती हैं, तो वो एक मसला है। दूसरा, जैसे कि मैं बोल रहा हूँ, मैं स्टूडेंट हूँ, तो सबसे बड़ा मसला है कि इतने सारे एग्ज़ाम्स बोले जाते हैं, कराए नहीं जाते, कराए नहीं जाते तो पेपर लीक करे जाते हैं। तो एक पैटर्न है जो कि ट्रेस करा जा सकता है कि जैसे तैसे करके उसको अ, सरकार अ, इलेक्शन तक ले आए और फिर उसके बाद एक तरीके से थ्रेट करे कि अगर हम पावर में आते हैं तो एग्ज़ाम होगा, अदरवाइज़ दूसरा सरकार आएगा तो वो भूल जाएगा। तो वो अ, एक जुड़ा मसला है। और बाकी
शिवपुरी में शिवपुरी में रोजगार नहीं है लोगों के पास, बेरोजगार यहाँ के युवा हैं, वो कहीं इंदौर चले जाते हैं, भोपाल चले जाते हैं, दिल्ली चले जाते हैं, तो पलायन हो रहा है, स्थानीय स्तर पर रोजगार के साधन नहीं है।
सर, जैसे कि मैं पहले ही डिस्क्लेमर दे दिया हूँ कि ये सिर्फ शिवपुरी का मसला नहीं है एक्सक्लूसिवली, ये अक्रॉस द इंडिया मसला है, तो मैं गलत लांछन भी नहीं लगाना चाहूँगा। ये बड़ा मसला है, इसको देखना चाहिए, पर लोकल लेवल पे भी जो प्रयास हो सकते हैं वो बिल्कुल होने ही चाहिए। और एक जो मसला है वो मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ कि यहाँ पे जो खासकर क्योंकि जो करंट सरकार है वो शायद ये सोच रही है कि यहाँ के लोग को सौंदर्यीकरण से वोट लिया जा सकता है कि चार रोड जो हैं वो बाहर बाहर का रोड जो अब अच्छा बना दी जाए, कॉलोनी में जाएंगे तो रोड अच्छा नहीं है, चार लाइटिंग लगा दी जाए, पंद्रह अगस्त को उनको जला दिया जाए, और इस तरीके से मतलब जो टेम्परेरी काम हो सकता है या फिर मतलब जो कम कम पैसे में काम चल सकता है या मतलब जो टेम्परेरी चल सकता है उसको सोच के वो हमसे वोट लेना चाह रहे हैं, हमारे लोकल इश्यूज़ को एड्रेस नहीं कर रहे हैं।
उस पर वोट लेना चाह रहे हैं। और आपका क्या सोचना है कि जो मध्य प्रदेश में देखा जाए तो अभी कुछ पिछले कुछ दिनों पेपर आउट हुए और जो बच्चों ने परीक्षाएं दी उन पर आरोप लगे कि उनमें कहीं ना कहीं अनियमितताएं हुई हैं,
देखिए अ, पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि पेपर आउट होने वाली बातें सच हैं या झूठ हैं, ये इसका मुझे ज्ञान नहीं है। लेकिन मुझे लगता है कि व्यक्ति अ, को कोई भी जॉब या कोई भी पोस्ट मिलता है जब वो उसका वर्दी होता है। तो यदि उसकी अ, जो भी ये एग्ज़ाम्स कैंसिल होने का जो भी बात आई है, तो कहीं न कहीं मुझे लगता है कि बच्चों में या उनकी मेहनत में कुछ कमी रही होगी, जिसकी वजह से उनकी जॉब्स या उनके अ, इनसे इन सभी पे संदेह उठाए जा रहे हैं। और रही बात शिवपुरी की, तो मैं शिवपुरी के लिए कुछ 2-3 बातें कहना चाहूँगी, जो मुझे 2 बड़े मुद्दे लगते हैं, जैसा कि अभय ने कहा, धर्मांशु जी ने कहा। एक तो मुझे यहाँ पे सफाई का बहुत ज़्यादा कमी दिखता है, शिवपुरी में है ही नहीं क्लीनलीनेस। लोग अपने घर का साफ़ करके सामने वाले के घर पे फेंक देते हैं, तो ये हमें बहुत अच्छे से एड्रेस करना चाहिए और इसे मुझे लगता है स्ट्रिक्टनेस के साथ में थोड़ा-सा एड्रेस करना चाहिए। और दूसरा मुझे लगता है ये जो सड़कों का जो है, और ये दोनों इंटरलिंक है आपस में, सफाई और सड़कों का कचरा, तो ये दो मुद्दे मुझे बहुत ज़्यादा दिखाई देते हैं, बहुत ज़्यादा।
इन पर ध्यान देने की आवश्यकता है।
यही मेरे विचार।
आपका नाम क्या है और क्या कहना चाहेंगे आप?
आ, मेरा नाम चित्रेश राठौर है। मैं यहाँ की ही पैदाइश हैं।
हाँ।
तो मेरे कहने का ये चाहता हूँ कि जो हमारी बेसिक चीज़ है वो हमें कभी मिलती नहीं है। जैसे अगर आप देखेंगे जो हमारा हृदय स्थल है माधव चौक, आप कभी वहाँ पे देखेंगे यातायात की व्यवस्था नहीं है। वहाँ पे ठेले से लेके सौंदर्यीकरण की कोई चीज़ नहीं है, तो लोगों को परेशानियाँ होती हैं। तो ये मैं चाहता हूँ कि आने वाले चुनाव में जो भी हमारे नेता हैं वो इन सब चीज़ों पर ध्यान दें, जो हमें चाहिए रोड, पानी, सीवेज सुविधा, यातायात व्यवस्था, इन सब पे ध्यान दिया जाए।
मतलब कि मूलभूत आवश्यकताएं वो भी पूर्ति नहीं हो पा रही है।
उन पर वो बिल्कुल नहीं हो पा रही है हमारे शहर में। तो मैं ये चाहता हूँ कि इन चीज़ों पे बहुत ध्यान दिया जाए, क्योंकि इंसान यही चीज़ पहले चाहता है अपनी लाइफ में।
हायर एजुकेशन को लेकर के क्या कहना चाहेंगे कि मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिले में हायर एजुकेशन डेवलपमेंट को भी कुछ ऐसा प्लान किया जाए कि युवा बाहर ना जाए?
बिल्कुल, शिवपुरी क्योंकि नेशनल पार्क है तो यहाँ पे इंडस्ट्री सेटअप करना पॉसिबल ही नहीं है, लेकिन ये एजुकेशन हब की तरह बिल्कुल आ सकता है। हम देख रहे हैं शायद एक दो कॉलेज तो आए हैं, जो शिवपुरी मेडिकल कॉलेज है और पास में जो मेडिकल एक और टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग कॉलेज जो खुला है, लेकिन हम देख रहे हैं कि जितनी सफलता उसको मिलनी चाहिए थी, जितने स्टूडेंट्स बाहर से आने चाहिए थे, जो जिस लेवल पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होना था, वो समय पे नहीं हो पाया और आज भी चल रहा है।
इंजीनियरिंग कॉलेज आया वो नहीं मिला।
तो वही है कि यहाँ पे प्रोजेक्ट्स तो आ रहे हैं, लेकिन कोई भी एक इकलौता प्रोजेक्ट नहीं है जो समय पे और क्वालिटी के साथ पूरा किया गया हो, जितने भी पब्लिक के प्रोजेक्ट्स हैं। तो हमें ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है कि प्रोजेक्ट्स तो लाए जाएं, बट फिर उसकी मॉनिटरिंग, क्वालिटी की मॉनिटरिंग और समय की मॉनिटरिंग, वो अगर नहीं है तो कोई फ़ायदा नहीं है कोई भी प्रोजेक्ट ले आइए।
तो देखा कि आपने शिवपुरी विधानसभा क्षेत्र के युवा किस तरह से एक तरीके से सरकार से निराश हैं। जो उम्मीदें सरकार से थी कि उनकी मूलभूत आवश्यकताएं ही पूर्ति नहीं हो पा रही है कि जल, पानी, सड़क की समस्याएं यहाँ मौजूद हैं, पानी नहीं है यहाँ लोगों के लिए। तो साफ तौर पर यहाँ के युवा ने एक तरीके से संदेश दे दिया है कि सरकारों को यहाँ के बारे में, यहाँ के विकास के बारे में सोचना होगा। शिवपुरी से मैं रंजीत गुप्ता, Navbharat Times ऑनलाइन के लिए।